हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है फिर से। तो चौंसठवीं BPSC PRE में जैसा कि बहुत सारे लोगों का रिजल्ट नहीं हुआ है तो बहुत परेशान है कि आखिर उन प्रश्नों, आठ प्रश्न जो जो चेंज हुए हैं, बदलाव हुआ है उत्तर में और तीन प्रश्न डिलीट हुए कौन कौन से हैं। तो आप पहला प्रश्न देख सकते हैं कि क्या है, ये डिलीट किया गया है, एक सौ इक्कीस नंबर है, ये सेट याद नहीं है मुझे। वायु प्रदूषण नियंत्रण हेतु सितंबर 2018 में वायु बी आई वाई यू प्रणाली का शुभारंभ किस नगर या राज्य में किया गया था? तो ये प्रश्न को ही डिलीट कर दिया गया है और ये तो आप देख सकते हैं कि ये प्रश्न डिलीट हो गया। उसके बाद दूसरा प्रश्न जो है वो है बिहार सोशलिस्ट पार्टी कब गठित हुई थी? पहले जो आंसर था वो 1934 था, लेकिन कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन 1934 में हुआ था, इसीलिए डी से सी किया गया। ये सही आंसर है, ये मुझे भी इस पर कोई विरोधाभास नहीं है, ये सही सी ही होगा। फिर 130 जो है वो आपको बिहार की मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के संबंध में कौन सा सत्य है? तो सी हो जाएगा, जन्म से स्नातक की शिक्षा पूर्ण करने पर प्रत्येक कन्या को साठ हज़ार प्रदान किए जाएंगे। पहले ये ऑप्शन ई था, उपयुक्त में से कोई नहीं, इसको सी किया गया है। तो इसको देखना है कि क्या सही है, इसको चेक करके आप विरोध कर सकते हैं। लेकिन एक जो तरीका है कि लोग जैसे ही रिजल्ट निकलता है वो मुख्यमंत्री से लेकर, उससे कोई फ़ायदा है नहीं, वो मानने वाले हैं जब तक कोर्ट नहीं चेंज कर सकता है, और कोर्ट ही एकमात्र सहारा है। और इस विरोध करने पर भी कोई फ़ायदा नहीं है, कोई सुनने वाला नहीं है। कोर्ट ही अगर सुन सकती है तो थोड़ा बहुत चांस जो है कोर्ट पर है, वो भी जिधर दो तीन बीपीएससी से जिस तरह ई ऑप्शन दिया है वो पल्ला झाड़ रही है कोर्ट भी, तो मुश्किल है चेंज होना। लेकिन प्रयास करने में क्या दिक्कत, अगर गलत है आंसर पूरी तरह गलत है तो विरोध किया जा सकता है, लेकिन कोर्ट के थ्रू और हल्ला हंगामा से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि कोई झुकने वाली है नहीं, बीपीएससी आंसर चेंज करने वाली नहीं है अपने से बिना कोर्ट के आदेश के। तो आप लोग देख सकते हैं कौन कौन प्रश्न। उसके बाद है किस स्थान पर आदिवासियों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया? तो ये पहले आंसर बिहार था, लेकिन बाद में इसको आंसर उपयुक्त में से कोई नहीं और उपयुक्त में से एक से अधिक। तो ये मेरा कहना है कि जब इस तरह के ये क्वेश्चन ही ये गलत है, किस स्थान पर आदिवासियों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था, तो ये प्रश्न ही गलत है। इसको ए से ई करने का कोई तुक, जब डिलीट ही करना था तो ये डिलीट कर दिया जाता। ये गलत तरीका है, ये क्वेश्चन का अर्थ ही स्पष्ट नहीं है, फिर भी ये ई बनाया गया है। तो ये बीपीएससी भी ये आंसर की भी समझ से परे है और ई ऑप्शन की चालाकी भी बीपीएससी को सही नहीं कर रही है। उसके बाद है कुंवर सिंह अंग्रेजों के खिलाफ अठारह सौ सत्तावन विद्रोह में किस जगह शामिल हुए थे? तो आरा तो सही था, बाद में चेंज करके ए से बी किया गया है, जो, जो तर्कसंगत नहीं लग रहा, लेकिन इसका कोई आधार होना चाहिए। मतलब बीपीएससी जो मनाया वो आंसर दिया है, इसका जांच होनी चाहिए इसकी।
तो तिरसठ का आरा से पटना हुआ है। उसके बाद बाल गंगाधर तिलक लोकमान्य तिलक के नाम से जाने जाने लगे। कब से? तो सी से हो गया, अब ई। उन्होंने सरकार ने उन्हें रैंड मर्डर केस में अभियुक्त बनाया था, लेकिन अब सभी हो गया। शिवाजी ने गणपति उत्सव शुरू किया था तो ई आंसर हो गया, चेंज होकर सी से ई हो गया। उसके बाद अठारह सौ पचहत्तर के दक्कन दंगों का तात्कालिक कारण क्या था? तो अकाल की छाया को हटाकर कहा गया महाजनों के द्वारा ऊँची ब्याज दर। तो ये सब सारे कंफ्यूजिंग क्वेश्चन बीपीएससी डालता है और बाद में चेंज करता है। तो बीपीएससी का भी कुछ पता पता नहीं रहता कि आखिर शुरुआत में वो आंसर चेंज सही क्यों नहीं देता, अगर सही है तो। फिर है छप बावन नंबर है, मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर के बारे में कहा जाता कि उसके साम्राज्य की सीमा थी, ये डिलीट कर दिया गया। तो पहले आंसर शायद चांदनी चौक से पालम था, लेकिन इसको डिलीट कर दिया गया है। उसके बाद है बिहार में अप्रैल जून 2018 के दौरान किस क्षेत्र में सर्वाधिक एफडीआई इक्विटी अंतर्प्रवाह को आकर्षित, ये भी प्रश्न डिलीट कर दिया गया। तो बीपीएससी भी लगता है कुछ न कुछ इस बार दबाव में आंसर है जो कि चेंज किया है। उसके बाद है किस वर्ष सरकारी आयोग ने जिसे केंद्र सरकार में परिवर्तन की संस्तुति का अधिकार दिया, ने अपना परिवर्तन प्रतिवेदन जमा किया। तो ये सही लग रहा है क्योंकि कई जगह सतासी दिया हुआ है उन्नीस सौ सतासी में, तो ये इसका आंसर है जो कि सही है। एक भारतीय राज्य के रूप में रूप में बिहार बना, तो पहले बी था 1912, उसके बाद 36 हो गया। तो ये भी क्वेश्चन अस्पष्ट, इसको भी डिलीट करना चाहिए, लेकिन इसको आंसर उन्नीस सौ छत्तीस में बना। ये सब कंफ्यूजिंग को क्वेश्चन ही कंफ्यूज हैं और इस तरह का स्पष्ट क्वेश्चन वाले आंसर डालना चाहिए, या अगर सही था तो पहली बार में सही बीपीएससी ने क्यों नहीं दिया। तो ये आप देख सकते हैं कि ग्यारह क्वेश्चन आपको किससे चेंज हुए और डिलीट जो हुए सारे हैं, इसको आप विरोध करना है तो उसके लिए आपको कोर्ट ही जाना पड़ेगा और ऐसे लोग विरोध करेंगे ही, ऐसा नहीं कि सिर्फ कोर्ट ही जाएंगे, सीधे मुख्यमंत्री से लेकर विरोध बीपीएससी में विरोध जताएंगे या लेटरबाजी। लेकिन दो तीन बीपीएससी को कोई असर नहीं पड़ा है, वो कभी भी कोई भी आयोग है जो कि खुद ही गलती नहीं मानती जब तक कोर्ट का आदेश ना हो, ये अक्सर देखा गया है। और इस बार तो जो आंसर चेंज किए गए हैं वो बहुत ज़्यादा ही ज़्यादा मात्रा में भी है और निराशाजनक भी है। और इस तरह बीपीएससी ई ऑप्शन लाने के बाद भी ये बहुत बड़ी बहुत असफलता से क्वेश्चन चेंज किया है और इसको और सुधार करना चाहिए पैटर्न में और अपने बचने के तरीके ई ऑप्शन को आड़ में जो कि बचा रहता है, ये गलत तरीका क्वेश्चन सही और आंसर सही देना चाहिए। उम्मीद है कि बीपीएससी जिस तरह कैलेंडर जारी किया है वो सुधार करेगा और कैलेंडर वाइज ही रिजल्ट देगा। जिस तरह चौंसठवीं बीपीएससी में स्थिति उत्पन्न हुई उसका कारण है बीपीएससी द्वारा कैलेंडर जारी करके रिजल्ट नहीं देना। अगर रिजल्ट लेट देनी थी तो उसको सूचना दे देनी चाहिए कि रिजल्ट में है जो कि इस हफ्ता फिर संभावित है, लेकिन इस, लेकिन कैलेंडर को खुद ही नहीं, उसके जो बदलाव होते हैं उसको चेंज नहीं करता कि रिजल्ट बाद में आएगी। तो बीपीएससी को इसको भी ध्यान देना चाहिए और धीरे धीरे जिस तरह सुधार है, उम्मीद है कि आने वाले वर्षों में काफ़ी सुधार होगा। और जहाँ तक पैंसठवीं बीपीएससी की बात है तो जैसा उम्मीद लग रहा है कि चौंसठवीं से काफ़ी सीटों की संख्या अधिक हो सकती है, दो हज़ार से पच्चीस सौ तक भी हो सकती है। तो देखना है कि कितनी सीट टोटली आती है। और कट ऑफ तो आप देख ही रहे हैं, सारे अनुमान फेल हो गए हैं जिस तरह, क्योंकि कट ऑफ अब दिन ब दिन पढ़ने वालों की संख्या और कट ऑफ के अनुमान कम आंकना बहुत गलत हो गया है। तो आपको हर हाल में जो कि करेंट अफेयर्स ये सब पर आपको फोकस देना, आप कितने भी पीटी निकाले हों, लेकिन अगर आपने करेंट अफेयर्स ध्यान से नहीं पढ़ा है या आधा अधूरा पढ़ा है तो आपकी रिजल्ट मुश्किल है। और जिनकी करेंट अफेयर्स अच्छी गई और विषय अच्छी, उनकी रिजल्ट हुई है। और मार्किंग्स आपको एक अच्छी लानी पड़ेगी और मैं टेस्ट सीरीज़ भी चालू करूँगा और करेंट अफेयर्स आज मैंने डाला है। तो आप हमारे चैनल को देखते रहें। उम्मीद है कि जिनका नहीं हुआ पैंसठवीं में ज़रूर होगा। तो तैयारी मन लगा कर करें। धन्यवाद।